Guys welcome back once again to another video और आज के इस वीडियो में हम पता करने वाले हैं कि क्या माल्टा आना सही रहेगा या नहीं। तो दोस्तों, जब मैं इस वीडियो के बारे में रिसर्च कर रहा था तो उस टाइम मुझे लिटरली ऐसे नेगेटिव पॉइंट्स नहीं मिल रहे थे जिसके बारे में मैं बता पाऊँ और आपको इंसिस्ट कर पाऊँ कि यार माल्टा नहीं आना है। मुझे बहुत सारे पॉजिटिव पॉइंट्स ही मिले और लेकिन मैंने जब अपनी रिसर्च की तो थोड़े बहुत नेगेटिव पॉइंट्स निकाले। तो आज हम कंपेरिजन करेंगे उन पॉजिटिव पॉइंट्स का और नेगेटिव पॉइंट्स का एंड then आपको फिर मैं फाइनल अपना ओपिनियन बताऊँगा कि आपको Malta Aana Chahiye या नहीं आना चाहिए। तो दोस्तों, सबसे पहले तो दोस्तों आ, मैं मतलब बहुत सारी यूरोपियन कंट्रीज़ में गया हूँ। अब सभी यूरोपियन कंट्रीज़ की अपनी लोकल लैंग्वेजेस होती है। लाइकवाइज माल्टा की भी अपनी लोकल लैंग्वेज है मॉल्टीज, लेकिन the benefit that you will get by working in Malta और studying in Malta is that कि वहाँ पर like more than 90% of the people speak in English और ये फैक्चुअल बेसिस पर है। सिर्फ और सिर्फ कुछ ही लोग हैं जो माल्टीज लैंग्वेज में बात करते हैं और वो ओल्ड एज लोग रहते हैं तो ज़्यादातर वो अपनी लोकल लैंग्वेज में प्रेफरेंस देते हैं। लेकिन आपको कभी ऐसा फील नहीं होगा कि यार ये कोई और कंट्री जहाँ पर इंग्लिश नहीं बोली जाती। Everyone almost everyone speaks in English. ये तो हो गई दोस्तों लैंग्वेज की बात। और अगर किसी भी कंट्री में जाओ तो रोटी, कपड़ा और मकान, ये तीन चीज़ें बहुत ज़रूरी होती है। लेकिन मेरे ख्याल से इससे भी ज़्यादा ज़रूरी अगर विदेश में आ रहे हैं तो जॉब, राइट। तो ऐसी बहुत सारी लाइक एंडलेस और बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ आपको माल्टा में मिल जाएगी जॉब्स के regarding, specially in the field of tourism या फिनेंस कह लो या गेमिंग इंडस्ट्री ले लो। तो यहाँ पर जॉब्स मिलना काफ़ी आसान होता है। और अगर आप देखो, पता है क्या होता है कि अक्सर वहाँ पर जॉब शिफ्ट भी बहुत जल्दी करते लोग, क्योंकि उन्हें अगर यहाँ पर सिक्स यूरो पर आवर मिल रहा है तो वो नेक्स्ट जगह जाकर जॉब कर लेंगे सेवन यूरो पर आवर में। तो ये भी एक अच्छा मिलता है और इसी की वजह से जो पे रेज है वो भी आपको मिलता है। थर्ड इंपॉर्टेंट बेनिफिट दोस्तों जो मुझे लगता है वो ये है कि यहाँ पर लाइक अब it's it's a really beautiful place to live, because आप देख लो हर एस्पेक्ट में देख लो, मतलब यहाँ का वेदर इंडियंस के लिए काफ़ी सूटेबल है। यहाँ पर जो ड्राइविंग है वो भी राइट हैंड साइड होती है, तो आप इजीली यहाँ पर कार्स ड्राइव कर सकते हो। देन उसके बाद like it's a literally beautiful place. Scenery यहाँ का देख लो, जिधर जाओगे मतलब आप स्लीमा चले जाओ, सेंट जूलियंस चले जाओ, सभी जगह आपको बीचेस मिल जाएंगे। It's completely surrounded by the sea, तो कभी भी like you will be around the nature all the time. और फिर यहाँ पर जो पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन है वो भी काफ़ी चीप है, उसके बाद टैक्सेशन भी काफ़ी कम है। तो ऐसे बहुत सारे बेनिफिट्स मिलते हैं जिससे कि माल्टा एक बहुत ही बेहतरीन प्लेस बन जाती है अगर आपको यहाँ पर लिटरली रहना है तो। और साथ ही साथ यहाँ का टैक्सेशन तो कम है ही है। एक ऐसी प्लेस है लाइक जहाँ पर आप like good work life balance बना सकते हो। और बाप रे बाप, नाइट लाइफ की बात करें हम तो ओहो हो, माल्टा जैसी नाइट लाइफ मैंने तो फिलहाल अभी तक नहीं देखी जितनी कंट्रीज मैं विजिट किया हूँ। जैसे पाशा वैली एक एरिया वहाँ का, मैन अमेजिंग। एंड नेक्स्ट दोस्तों, माल्टीज पीपल की speciality, they are really trustworthy और काफ़ी फ्रेंडली होते हैं। मतलब एक बार अगर आपने उनका ट्रस्ट बिल्ड कर लिया तो definitely they are never going to ditch you और हमेशा सपोर्ट करते रहेंगे। तो ये उनकी खास बात है। लाइक जब मैं वर्क प्लेस पे था तो वहाँ पर मेरे दो फ्रेंड्स बने थे, एक रिको और एक रेमन। तो रेमन जो है like he was old, around sixty five years old, और बहुत ही अच्छे से बात करते थे। इवन मेरी मॉम से बात करते थे कि हाँ मैं इसका ध्यान रख लूँगा। तो बहुत ऐसी चीज़ें होने लग जाती थी।
दे लाइक वो लोग आपको एज अ फैमिली ट्रीट करने लग जाते हैं एक सर्टन पॉइंट ऑफ टाइम के बाद, बट उसके लिए आपको उनका ट्रस्ट गेन करना बहुत ज़रूरी है। और यही चीज़ें रहती है जो दोस्तों जब मैं देखता हूँ, लाइक मैं किसी भी कंट्री में आता हूँ तो मुझे तो ये ज़रूरी रहता है कि वहाँ पर जो रहना कैसा, वहाँ के लोग कैसे हैं, वहाँ पर मेरी अर्निंग कितनी हो सकती है, कितना मैं सेव कर सकता हूँ। A good amount, a good part of your salary you can save, because वहाँ का लिविंग कॉस्ट इतना ज़्यादा नहीं है। अगर स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ का देखें तो वो बहुत ज़्यादा है, या नॉर्डिक कंट्रीज़ का देखें तो वो बहुत ज़्यादा होगा। तो as compare to them salary भी अच्छा मिल जाएगा और साथ ही साथ सेव भी आप ज़्यादा कर सकते हो। और यहाँ का रेसिडेंस परमिट जो है वो शेंगन कंट्री है माल्टा, तो आप 26 शेंगन कंट्रीज में इजीली ट्रैवल कर सकते हो उसके बेस पर। बहुत सारे बेनिफिट्स है दोस्तों। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बेनिफिट्स थे जो मैं कंसिडर करता हूँ। और अगर हम इसके अब नेगेटिविटीज़ की बात करें तो सबसे पहली नेगेटिविटी आती है कि दोस्तों यहाँ पर एक प्रॉब्लम वो है कि यहाँ पर सेटल नहीं हो सकते, मतलब सेटलमेंट होना काफ़ी मुश्किल है, क्योंकि यहाँ की पॉपुलेशन अराउंड फाइव लाख है, एक स्मॉल सा आइलैंड है ये। सेटलमेंट इसलिए पॉसिबल नहीं है क्योंकि छोटा सा आइलैंड है और ये ईजिली पीआर किसी को देते नहीं है। मतलब मैंने तो ये समझ लो कि बहुत हार्ड होता है यहाँ पर पीआर हासिल करना, लेकिन आप जो अपना वर्क परमिट है या स्टूडेंट परमिट है उसको रिन्यू करवा सकते हो जितना टाइम चाहो तब तक दोस्तों। लेकिन हाँ, अगर आप पीआर देख रहे हो परमानेंट रेसिडेंसी, तो that's not possible in Malta. एक स्मॉल आइलैंड है, ज़्यादा एक्सप्लोर करने के लिए कुछ नहीं आपको मिलने वाला है यहाँ पर। और एक और चीज़ दोस्तों, यहाँ पर जो जॉब्स रहती है ना, वो जॉब्स आपको मेनली समर में मिलेगी, क्योंकि समर का जो टाइम भी ज़्यादा रहता है। लाइक आप मान के चलते हैं मार्च से लेके जो, जो अगस्त तक का टाइम पीरियड रहता है, इस टाइम पर जॉब्स बहुत ज़्यादा रहती है। लेकिन उसके बाद जैसे ही विंटर स्टार्ट होते हैं तो उस टाइम पर यहाँ का पूरा जो मार्केट है वो डाउन हो जाता है। क्यों? क्योंकि टूरिस्ट जो है समर्स में आते हैं, बीचेस से सनशाइन रहता है तो सन बेदिंग करने वगैरह के लिए आते हैं यहाँ पर टूरिस्ट, बट विंटर्स में बहुत मतलब फिर इनको स्ट्रगल करना पड़ता है। एंड देन अगेन ये रिवाइव होते हैं समर्स में। सो, यही कुछ चीज़ें थी दोस्तों जो मुझे लगती थी कंसिडर करना, बट मैंने बड़ी मुश्किल से ही इसके डिसएडवांटेजेस ढूंढे। तो ऑफकोर्स जिस कंट्री के मुझे डिसएडवांटेज ढूंढने में इतनी प्रॉब्लम आ रही है तो वो कंट्री बेस्ट होगी। I have been there, I have lived there, it's a wonderful country to live and and that's why Malta आजकल ट्रेंडिंग में चल रहा है, क्योंकि सभी को पता चल चुका है इसके बारे में। तो देयर इज नो डाउट दोस्तों, Malta is one of the best country in Europe at this particular moment. Let's see आगे क्या होता है। तो डेफिनेटली आप वर्क परमिट्स के लिए अप्लाई करें, स्टूडेंट वीज़ा के लिए अप्लाई करें, कोई इशू नहीं है। इंडियन फूड भी इजीली मिल जाएगा तो वो भी प्रॉब्लम नहीं है। इंडियंस भी काफ़ी मिल जाएंगे तो वो भी प्रॉब्लम नहीं है। That's it. सो आज का वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं। आई होप कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो, और अगर पसंद आया तो इसको लाइक करना तो बनता है। तो मुझे बताइएगा नेक्स्ट टॉपिक आप किस वीडियो पर, नेक्स्ट वीडियो आप किस टॉपिक पर चाहते हैं, तो हम उस टॉपिक पर बनाया करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much for watching this video. See you in the next one.